बिग बॉस ओटीटी सीजन टू के विनर एलविश यादव ने मारा मुनावर फैंस को जैपूर रेस्टुडेंट में थपड़ एलविश की हुई है जैपूर रेस्टुडेंट में बड़ी लड़ाई आखिर क्या है वो पूरी वज़ा तो इस वीडियो के साथ आप भी बने बेस देखने को मिला था वैसे तो एलविश की सारे ही मीटअप में सिश्टम हैंग हो जाता है और ऐसा है इस बार भी देखने को मिला था लेकिन ये बार कोई बड़ी कॉंट्रवर्सी हो गई है और इस बार जैसा कि आपको पता होगा मुनावर वसस एलविश काफी लंबे समय से चल रहा है बिग बॉस खतम होने के बाद से ही मुनावर की जनता एलविश आर्मी को एलविश आर्मी मुनावर फैंस को लगाता है एक दूसरे में ट्रोलिंग तो सोशल मीडिया में बहुत आम बात है और होती भी रहती है इससे पहले भी अलविश आर्मी की वैश्टनो देवी वाली कॉंट्रवर्सी हुई थी जिसको बाद में खुद अलविश आर्मी में अपने व्लोग में आकर क्लियर बताया था कि क्या कुछ वहां पर बड़ी बजा थी लेकिन इस बार तो यह वो क्लिप है जहां पर जाइपूर के रेस्टुडेंट में अलविश वैदव जाते थे और जाते जाते यहां पर एक इनसान को थपड मारा है एलविश ने उसके बाद सोशल मीडिया पर जितनी मू उतनी बाती हो रही है कुछ लोग ये कह रहे कि मुनावर फैन्स को Elvish ने थपड मारा है, कुछ लोग ये कह रहे कि Elvish को अब्यूस किया था इस बंदे ने जिसके चलते Elvish ये तबने सामने से जाकर उसको ऐसा करारा तमाचा मारा है, वाके में वीडियो में गूंज रही हैं आवाजे तो आप सूच सकते हूं कि थपड़ में कितना दम था लेकिन अब एल्विश ने ट्विटर स्पेस में आकर क्लियर बताया कि क्या बड़ी वज़त थी पहले मैं चाहूंगा इसको एक बार को आप जरूर सुनिए तो यहां पर एल्विश यदव का क्लियर टुकट है यह कांट्रोवर्सी को बहुत सारे लोग अलग अलग तरीके से दिशा दे रहे हैं लेकिन मैं आपको बता दू, यहाँ पर एलविश यदव का साफ कहना है कि यहाँ पर एलविश को किसी फैंस है, यहाँ पर एलविश को अब्यूस कर रहे थे, रेस्टुडेंट में बैट कर और मा बेन की गाली दे रहे थे, यही वो बड़ी वज़ा थी, जहाँ पर फुल सि है कि एलविश को, अगर आप किसी भी इंसान को अब्यूस करोगे तो जाहिर सी बात है, थपड तो आपको पड़ेगा, आप किसी के माबेन की रिस्पेक्ट ने कर रहे हैं, आप किसी की माबेन को गाली दे रहे हो, तो आपको थपड तो आप डिजर्व करते हो, तो एलवि कि वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीचे